अब अगला है पर्वतीय मृदा या पर्वतीय मिट्टी। तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है बच्चों कि इस प्रकार की जो मृदा है ये भारत के पर्वतीय क्षेत्रों में हमें देखने को मिलेगी। तो हमें मालूम है भारत का पूरा उत्तर और उत्तर पूर्वी हिस्सा जो है वो हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है। तो यहाँ पर हमें पर्वतीय मृदा जो है वो देखने को मिलेगी। जो पर्वतीय मृदा है इसका अधिकांश हिस्सा जो हम देखेंगे टर्शरी युग की जो चट्टानें हैं उस क्रम का बना हुआ है या उस समय का बना हुआ है। इन चट आ, इस मृदा में पोटाश, चूना या फास्फोरस इस टाइप के तत्वों का जो है वो अभाव देखने को मिलता है, लेकिन जो जीवांश या जैविक पदार्थ हैं इनकी प्रचुरता देखने को मिलती है या बहुत अधिक मात्रा में ये इस मृदा में उपस्थित होते हैं। अब कहाँ कहाँ मिलते हैं? तो हमारा पूरा उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, चाहे हम जम्मू कश्मीर की बात करें, उत्तराखंड की बात करें, कुछ हिमाचल की बात करें, फिर पूर्वी क्षेत्र में आ जाएं तो सिक्किम और अरुणाचल का जो पर्वतीय हिस्सा है यहाँ पर हमको पर्वतीय मिट्टी का विस्तार देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं शुष्क और मरुस्थलीय मृदा। तो ये भी नाम से हमें पता चल रहा है कि जो शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्र हैं, और नेचुरली है कि जो शुष्क और अर्धशुष्क जलवायु वाले क्षेत्र हैं ये हमारे मरुस्थलीय क्षेत्र होते हैं और यहीं पर हमको इस प्रकार की मृदा देखने को मिलती है। और पूरे ऐसे क्षेत्र जो शुष्क और अर्धशुष्क हैं जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है, इन क्षेत्रों में मरुस्थलीय मृदा मिलती है। ये मृदा जो है इसकी विशेषता होती है कि ये रेतीले से लेकर बजरी युक्त या हम कहें कि रेत के आकार के कण होते हैं और रेत के आकार से लेकर एक बजरी के आकार के कण हमको इस मृदा में देखने को मिलते हैं, इस मृदा के संगठन में मिलते हैं। इस प्रकार की मृदा मृदा में जो है वो जैव पदार्थ और नाइट्रोजन की कमी देखने को मिलती है। अब कहाँ कहाँ पर मिलते हैं? तो राजस्थान है हमारा, दक्षिण पश्चिम पंजाब है, दक्षिण पश्चिम हरियाणा का जो क्षेत्र है, इसमें आ, मतलब इन क्षेत्रों में ये मरुस्थलीय मृदा जो है वो प्रमुखता से देखने को मिलती है। हालांकि ये मृदा जो है वो अनुपजाऊ होती है, इसमें बहुत ज़्यादा उत्पादन नहीं मिल पाता है, लेकिन सिंचाई सुविधाओं का विस्तार करके हम इसमें एक अच्छा जो उत्पादन है वो प्राप्त कर सकते हैं। और हमने पढ़ा भी है या पहले चर्चा भी की है, जो राजस्थान नहर है या जिसे हम इंदिरा गांधी नहर के नाम से भी जानते हैं, इस नहर के बनने के बाद हमने देखा है कि जो राजस्थान का गंगानगर जनपद है, यहाँ पर सिंचाई सुविधाओं के विस्तार के बाद पूरा क्षेत्र जो है वो हरा भरा हो गया है, हरियाली से आच्छादित हो गया है। और यहाँ पर अब स्थिति ये है कि ये खाद्यान्न और कपास के उत्पादन का भी एक महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र बन गया है। तो ये जितनी भी इस प्रकार की मृदा वाले क्षेत्र हैं उसमें हम सिंचाई सुविधाओं का विस्तार करके अच्छा उत्पादन जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों, अभी तो हमने बात की कि मृदा का निर्माण कैसे होता है या फिर इसके जो अलग-अलग प्रकार कौन-कौन से हैं, उन प्रकारों में, उन मृदाओं में जो है क्या विशेषताएं देखने को मिलती हैं और हमारे पूरे भारत में ये कहाँ-कहाँ पर विस्तृत हैं। अब हम बात करते हैं वर्तमान समय में जो है भूनिम्नीकरण की जो समस्या हमारे सामने देखने को मिल रही है मृदा अपरदन के रूप में। तो ये अगर हम पूरे भारत का जो क्षेत्रफल है जिसमें हमने देखा बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, तो इसमें हम देखते हैं भारत का पूरा तेरह हेक्टेयर जो भूमि है वो निम्नीकृत है। निम्नीकृत है मतलब हम बात करेंगे भूमि निम्नीकरण पर। भूमि निम्नीकरण क्या होता है? हम ये नहीं कहते कि मरुस्थली जो मृदा होती है या जो सदाबहार वन वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर जो मिट्टी पाई जाती है, इन दोनों की गुणवत्ता या दोनों की उत्पादन क्षमता बराबर होगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों के उत्पादन क्षमता में या दोनों की गुणवत्ता में हमको बहुत अंतर देखने को मिलेगा। लेकिन जब पहले से मृदा का जो गुण है या उसमें जो उपजाऊपन मिलता है, उपजाऊ क्षमता है जो, उसकी क्वालिटी में, उसकी गुणवत्ता में पहले की अपेक्षा जब कमी आती है, मतलब पहले जितनी उसकी उत्पादन क्षमता थी या जितनी गुणवत्ता उसमें देखने को मिल रही थी, अगर उसमें गिरावट आ गई, उसमें कमी आ गई, तो इसे हम भूमि निम्नीकरण कहते हैं। तो आइए हम बात करते हैं कि भूमि निम्नीकरण के कारण कौन-कौन से हैं और किस-किस क्षेत्र में प्रमुख कारक जो है वो भूमि निम्नीकरण का कौन-कौन सा है। तो इसमें हमने देखा कि भारत के कुल क्षेत्रफल का की जो तेरह हेक्टेयर भूमि है वो निम्नीकृत भूमि के अंतर्गत आती है। और आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि इस तेरह हेक्टेयर भूमि को यदि हम हंड्रेड परसेंट मान लें तो इसका जो 56 परसेंट जो है, छप्पन प्रतिशत जो है वो जल के द्वारा अपरदित भूमि के अंतर्गत आता है या निम्नीकृत भूमि के अंतर्गत आता है। फिर हम इसमें बात करते हैं, इसके बाद जो 28 प्रतिशत है ये वनों के द्वारा निम्नीकृत हुआ है, जो 10 प्रतिशत है वो वायु के द्वारा अपरदित भूमि के अंतर्गत आता है और लगभग 6 प्रतिशत जो हिस्सा है वो लवणीय और क्षारीय भूमि के अंतर्गत या इसके द्वारा जो निम्नीकृत भूमि है इसके अंतर्गत आता है। तो सर्वाधिक जो अपरदन की हम बात करें या भूमि के निम्नीकरण की बात करें तो उसका सर्वप्रमुख जो कारण है ये है आपका जल। और जल के द्वारा ही अपरदन से भूमि निम्नीकरण हमारे भारत में प्रमुखता से देखने को मिल रहा है। या यही जो है वो एक प्रमुख कारक है। अब हम जैसे बात करते हैं, हमने अभी राजस्थान नहर की बात की थी। राजस्थान नहर में हमने देखा था कि वहाँ का जो रेगिस्तानी प्रदेश है वहाँ पर नहर के द्वारा सिंचाई करके जो पहले जहाँ पर फसल का उत्पादन नहीं किया जा सकता था वहाँ तक सिंचाई का प्रयोग करके अब हम खाद्यान्न और कपास जैसे जो फसल हैं वो भी उत्पादित करते हैं। लेकिन हम ये क्या देख रहे हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा सिंचाई के कारण सिंचाई बहुत अधिक हो गई, इस कारण वहाँ पर अब जो भूमि निम्नीकरण की समस्या जो है वो देखने को मिल रही है। मतलब वहाँ पर सिंचाई की अधिकता होने के कारण भूमि जो है वो दलदल बन रही है और मृदा के नीचे का जो लवण है वो ऊपर की तरफ आकर ऊपरी सतह पर बैठ रहा है। मतलब वहाँ पर भूमि के लवणीकरण की जो समस्या है ये भी प्रमुख रूप से आ गई है। तो हम कहें कि लवणीकरण के कारण भूमि निम्नीकरण या मृदा अपरदन की जो प्रमुख समस्या है वो हमारे इस राजस्थान के क्षेत्र में देखने को मिलता है। अब जैसे गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, इनके जो सूखे इलाके की हम बात करें जहाँ पर अत्यधिक चराई जो है ये भूमि निम्नीकरण का प्रमुख आ, कारण है। भूमि की क्षमता से अधिक इन ये पूरे ऐसे क्षेत्र हैं, चाहे हम गुजरात की बात करें या हम राजस्थान की बात करें या आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र की बात करें, ये ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर जो चारागाह भूमि है उस भूमि की क्षमता से अधिक जो है वो चराई का कार्य कराया गया है, पशुओं को चराया गया है, जिसके कारण अब वो जो भूमि है वहाँ पर से वनस्पति का आवरण नष्ट प्राय हो गया है, पौधे वहाँ पर के नष्ट हो गए हैं और वहाँ पर की ऊपरी परत जो है अत्यधिक चराई हो जाने के कारण वनस्पति का आवरण तो हट गया है, तो अब हवा के कारण जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा मृदा का निम्नीकरण हो रहा है, भू निम्नीकरण हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है। तो जब आपसे पूछा जाए कि चारागाह के कारण भू निम्नीकरण किन क्षेत्र में हुए हैं, तो आपको नाम बताना होगा इन राज्यों का, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। मतलब ये एक शॉर्ट आंसर में आपसे पूछा जा सकता है कि जो भू भू निम्नीकरण के अलग-अलग कारण हैं, तो कौन सा कारण किस राज्य में ज़्यादा उत्तरदायी है भू निम्नीकरण के लिए। इसके अलावा हम देखेंगे जो ओपन कास्ट माइंस होते हैं, है ना, मतलब जो खुली खदानें होती हैं, ये भी भूमि की जो ऊपरी परत है उससे मृदा का आवरण घटाती हैं या कम करती हैं। जैसे ओपन कास्ट माइंस में क्या होता है कि भूमि में, धरातल में, उसकी ऊपरी सरफेस में बड़े-बड़े गड्ढे जो हैं वो खोदे जाते हैं। बड़े-बड़े गड्ढे बनाकर वहाँ से खनिजों को निकाला जाता है और उसके बाद उन खदानों को ऐसे ही खुला छोड़ दिया जाता है। खनन के बाद वो खदानें जो हैं वो गड्ढे के रूप में ऐसी ही खुली रह जाती हैं। तो जब खदानों से खनन कार्य कर लिया गया और उन गड्ढों को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो फिर वो भूमि जो है वो किसी कार्य के लिए उपयुक्त नहीं रह जाती। तो हम बात करें झारखंड की, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और ओडिशा, ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पर खनन के कारण वन भूमि का जो है वो निम्नीकरण हुआ है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि खनन कार्य के कारण भूमि निम्नीकरण का उदाहरण किस राज्य में है या कहाँ पर जो है खनन कार्य प्रमुख रूप से उत्तरदायी है भूनिम्नीकरण के लिए, तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड और ओडिशा। इसके अलावा भूनिम्नीकरण का एक और प्रमुख कारण है जो सीमेंट उद्योग में चूना पत्थर को पीसा जाता है या जो मिट्टी बर्तन, मिट्टियों के बर्तन बनाने वाले जो उद्योग होते हैं वहाँ पर सेली खेड़ी या खड़िया मिट्टी को जो का जो प्रयोग किया जाता है, इसमें से जो बड़ी मात्रा में धूल वायुमंडल में फैल जाता है और उसके बाद फिर धरातल की सतह पर या मृदा आवरण जिसे हम जैविक परत कहते हैं उसके ऊपर एक मोटी परत इसकी बिछ जाती है। और जहाँ पर भी ये परत मिलती है तो वहाँ हम देखेंगे कि मृदा में फिर जल को अवशोषित करने की क्षमता नहीं रह जाती। तो इससे भी हम कहेंगे कि भूनिम्नीकरण की एक समस्या जो है वो उत्पन्न हो रही है। तो ये अलग-अलग कारण हमने देखे कि किस कारण से भूनिम्नीकरण हो रहा है। जैसे हमने बात की थी कि हमारे भारत का लगभग, भारत की जो लगभग तेरह हेक्टेयर भूमि निम्नीकृत है, इसके भी अलग-अलग कारण हैं, जिसमें जल अपरदन एक सर्वप्रमुख कारण है। और अगर हम अपने छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ की कुल भूमि जो सैंतालीस लाख अस्सी हजार कुल भूमि जो है यहाँ की निम्नी निम्नीकृत है। लगभग पैंतीस प्रतिशत छत्तीसगढ़ की भूमि निम्नीकरण की समस्या से ग्रस्त है। और इसका प्रमुख कारण जो है वो क्षारीय भूमि या हम कहें कि मुख्य रूप से पानी द्वारा क्षरण और भूमि की अम्लीयता जो है वो भूनिम्नीकरण का प्रमुख कारण है। और इसके साथ ही साथ हम देखें चाहे दुर्ग है, जांजगीर है, कोरबा और रायपुर जिले में जो उत्खनन कार्य से हमने बताया ना कि ओपन कास्ट माइंस जो होते हैं वहाँ पर खदानों से खनन कार्य कर लिया जाता है और उन खदानों को ऐसे ही खुला छोड़ दिया जाता है, तो उसके बाद फिर वो किसी कार्य के लिए उपयुक्त नहीं रह जाते। तो यही समस्या हमें इन जिलों में भी देखने को मिलती है।
तो भूनिम्नीकरण की ये जो प्रमुख समस्या है, भू संसाधन या भूमि संसाधन और उसमें मृदा संसाधन जो है ये हमारे एक प्रमुख संसाधन है जिस पे हम अपने विकास की गाड़ी को आगे बढ़ा सकते हैं। अगर भूनिम्नीकरण की ये गति जो है वो इसी प्रकार जारी रही तो हमारी विकास की प्रक्रिया तो ऐसे ही अवरुद्ध हो जाएगी और विकास की प्रक्रिया क्या, हमारा जो जीवन है, लालन पोषण है जो हमारी इस भूमि के द्वारा ही होता है, उस पर भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न चिन्ह जो है लग जाएगा। तो हम क्या-क्या कर सकते हैं भूनिम्नीकरण को रोकने के लिए या भूमि के प्रबंधन के लिए? जो भूमि संसाधन है हमारा, उसका उचित प्रबंधन करना बहुत आवश्यक है, तभी हम इसे निम्नीकरण से रोक सकते हैं। हाँ, आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि यदि हम स्पेशली भारत में बात करें तो हमारा जो भू निम्नीकरण है, भूमि निम्नीकरण है और गरीबी, इसमें बहुत एक अच्छा संबंध है। क्या संबंध है? मतलब भारत में बहुत सारे जो किसान हैं, कृषक एक समुदाय है, वो सीमांत किसान का है और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो सीमांत किसान होते हैं ये बहुत गरीब होते हैं और चूँकि इनके पास आजीविका का एक प्रमुख साधन के रूप में कृषि कार्य ही होता है, तो ये या तो पशुपालक होते हैं या कृषक होते हैं। तो पशुपालक होने के कारण या कृषक होने के कारण इनकी एक मजबूर मजबूरी हो जाती है कि ये जो निम्नीकृत भूमि है, चूँकि इन्हें अपने जीवन का पालन पोषण तो करना ही है और उनके लिए आजी आजीविका का जो और कोई साधन इनके पास उपलब्ध नहीं है, तो इनके पास मजबूरी हो जाती है कि ये अपने चारागाह भूमि, मतलब पहले से ही जो निम्नीकृत भूमि है, तो उनका और अधिक दोहन करते जाते हैं। तो शासन को चाहिए, सरकार को चाहिए कि भूमि संसाधन को निम्नीकरण से बचाने के लिए या हमारी इस भूमि के उचित प्रबंधन के लिए, इसे बचाने के लिए, इसके विकास के लिए एक नियोजित तरीका अपनाएँ। और वो क्या कर क्या कर सकती है भाई, जो वन आवरण है, जितने भी वन आच्छादित क्षेत्र हैं, एटलीस्ट इसे जो एक आदर्श है 33% भूमि पर वन क्षेत्र होना चाहिए, इतना कम से कम, और इससे कहीं अधिक, चूँकि अभी जनसंख्या का दबाव इतना बढ़ रहा है, पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है औद्योगिकरण और नगरीकरण के कारण, तो अब सरकार की एक प्रमुख जिम्मेदारी बनती है कि औद्योगिक अपशिष्ट कारखानों से जो निक, निकलने वाला पदार्थ है, अपशिष्ट पदार्थ है, उसका उचित जो है वो निस्तारण का जो उपाय है वो करे, साथ ही साथ वृक्षों का कटाव करे, वन भूमि का विस्तार किया जाए, ओपन कास्ट माइंस की एक उचित नियोजित सुनियोजित ढंग से वहाँ पर खनन प्रक्रिया को अपनाया जाए। तो इन तरीकों को अपनाकर हम जो है भूमि भूमि निम्नीकरण को रोक सकते हैं। तो आइए हम बात करते हैं भूमि संसाधन के कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं जिसे शासन को अपनाना चाहिए। तो हम भूमि संसाधन के प्रबंधन के लिए इन तरीकों को अपना सकते हैं, जैसे गांव और नगरों का नियोजित विकास किया जा सकता है। नगर और गांव का जो विकास है वो हम वर्तमान समय में देखेंगे कि बहुत बेतरतीब तरीके से किया जा रहा है, मतलब कृषि भूमि में अतिक्रमण किया जा रहा है, किसके लिए? नगरों के विकास के लिए। तो जो भी गांव और नगर के बीच में खाली ज़मीन उपलब्ध होती है, यदि नगर और गांव जो है नियोजित तरीके से विकास करेंगे, हम वहाँ पर कृषि भूमि का अतिक्रमण नहीं करेंगे, तो हम उसे भूमि निम्नीकरण को कम कर सकते हैं, भूमि निम्नीकरण को हम कम कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा हम देखते हैं बंजर भूमि का उपयोग। जैसे जितनी भी हमारे देश में या हमारे राज्य में बंजर भूमि पड़ी हुई है, तो इस बंजर भूमि को हम दो तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। पहला तो हम इसे अकृषि कार्य में लगा सकते हैं। अगर उस बंजर भूमि में कृषि कार्य करना संभव नहीं है, उत्पादक क्षमता उसकी इतनी नहीं है कि कोई उत्पादन कार्य इसमें किया जाए, तो हम उसे अकृषि कार्य जैसे कि आपके उद्योग हो गए या आवासीय क्षेत्र के रूप में हम इसका विकास कर सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा है कि कुछ भूमि अगर ऐसी बंजर भूमि है जिसे हम प्रौद्योगिकी या तकनीक के प्रयोग के द्वारा, सिंचाई के प्रयोग के द्वारा हम उसे कृषि कार्य में प्रयोग में प्रयोग में ला सकते हैं, तो ऐसी बेकार पूरी बेकार पड़ी भूमियों को हमें कृषि कार्यों में प्रयोग करना चाहिए तकनीक का प्रयोग करके। इसके बाद पड़ती भूमि का उपयोग। हम ये देखते हैं कि पड़ती भूमि जो है वो विशेषकर एक वर्ष से अधिक के लिए छोड़ी जाती है, तो उसका उपयोग जो है वो कृषि या बागवानी के लिए किया जा सकता है। मतलब कृषक जो है वो एक वर्ष के लिए भूमि को पड़ती छोड़ देता है ताकि भूमि का उपजाऊपन जो है वो स्वतः ही आ जाए। तो उस दौरान हम उसे पड़ती ना छोड़कर किसी भी प्रकार के बागवानी या दूसरी फसल को उसमें ले सकते हैं, जिससे भूमि का उपजाऊपन जो है बढ़ जाए और लोगों की आवश्यकताएं भी पूरी हो जाएं। फिर हम देखते हैं वन संरक्षण और वन रोपण। तो वन एक ऐसा संसाधन है जिसे हम दीर्घकाल तक नवीनीकृत कर सकते हैं, एक नवीकरणीय संसाधन है, इसे हम संसाधन चैप्टर में पढ़ भी चुके हैं। और इसका एक व्यवस्थित उपयोग किया जा सकता है। जैसे वनों के जो पुराने वृक्ष हैं, ये जितने पुराने वृक्ष होंगे उनको काटा जाए और जितना उसकी जगह हम और नए वृक्ष हैं लगाना संभव हो, अगर हम जितने वृक्ष काट रहे हैं तो उनकी जगह हमें नए वृक्ष जो हैं वो लगाने चाहिए, तभी हम वनों को भी एक अनवीकरणीय संसाधन के रूप में प्रमुख रूप से विकसित कर सकते हैं। और हम ये देख रहे हैं कि भारत का जो 23% भूभाग पर वन है ये भी पर्यावरण संतुलन के दृष्टिकोण से इसका रेशियो बहुत कम है। पर्यावरण संतुलन के हिसाब से लगभग भूमि, कुल भूमि के 33 प्रतिशत हिस्से पर जो है वो वन भूमि का आवरण होना चाहिए, जो आ, हमारा देश है इस हिसाब से बहुत पिछड़ा हुआ है। तो इसके लिए हमें वन आवरण के लिए, वन आच्छादन के लिए बहुत प्रयास करने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण का कार्य कराया जाना चाहिए। फिर मृदा क्षरण का रोकथाम, मृदा अपरदन के कारण जो है मृदा का अपरदन हो रहा है या कटाव हो रहा है, उसे हमें बचाना चाहिए। और साथ ही साथ जो हम कृषि भूमि पर रासायनिक का या हम कहें रासायनिक खादों का, रासायनिक उर्वरकों का, कीटनाशकों का जो प्रयोग करते हैं, इसके माध्यम से जो मृदा का क्षरण हो रहा है, मृदा का उपजाऊपन नष्ट हो रहा है, कम हो रहा है, उसकी उत्पादकता घट रही है, इसे हम बचा सकते हैं। तो इन ऐसे कारण या हम ऐसे उपाय करें जो ऑर्गेनिक हम कहें कि फर्टिलाइज़र है या गोबर खाद है, जितने भी प्रकार के ऐसे जैविक खाद हैं उनका प्रयोग करें जिससे भूमि का उपजाऊपन नष्ट ना हो। इसके बाद हम देखें कि घर के आसपास की जो भूमि है उसका भी उपयोग किया जा सकता है। किसी भी गांव या मोहल्ले में हम देखें घर के आसपास जो खाली ज़मीन पड़ी होती है उस भूमि पर हम कोई फलदार, किसी भी प्रकार के फलदार वृक्ष को उगा लें। इससे हम क्या करेंगे कि उस भूमि, खाली पड़ी भूमि का जो है वो उपयोग भी हो जाएगा, उस भूमि का उपजाऊपन भी बना रहेगा। तो इस प्रकार से इन तरीकों को अपनाकर हम भूमि संसाधन का उचित रूप से प्रबंधन या नियोजन कर सकते हैं। तो बच्चों, आज हमने बात की थी भूमि संसाधन और इसके साथ ही साथ मृदा संसाधन पे। तो आपको अपने परीक्षा के उद्देश्य से या परीक्षा के आधार पर आपको तैयार करना होगा कि भूमि संसाधन क्या है, भूमि उपयोग कितने प्रकार के होते हैं जो हमने देखा। फिर इसके बाद मृदा संसाधन क्या है, मृदा परिच्छेदिका कैसे होती है, भारत में मृदा का जो वितरण हमने बात की कि कौन-कौन सी मृदा हमारे भारत में मिलती है। यदि आपको भारत में मृदा का वितरण आ गया या मृदा के प्रकारों को बताने के लिए आ गया तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि इसमें आपको मानचित्र के द्वारा ही मृदा का वितरण बतलाना है। और अगर मृदा परिच्छेदिका भी आपको पूछता है तो उसे भी आपको इस डायग्राम जो आपने अभी देखा उस डायग्राम के उस डायग्राम को बताते हुए ही आपको मृदा परिच्छेदिका को एक्सप्लेन करना होगा। फिर साथ ही साथ हमने देखा कि निम्नीकरण के कारण कौन-कौन से हैं, इसमें भी बहुत सारे शॉर्ट टाइप आंसर आपसे बन रहे थे, शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस बन रहे थे और इसके साथ भूमि संसाधन का प्रबंधन।
हम देखते हैं कि भारत में जो भूमि उपयोग है, जो भूमि उपलब्ध है हमारे पास, जिसका अलग-अलग प्रकार से उपयोग किया जाता है, जिस पर अभी हमने चर्चा भी की है, तो उसमें देखते हैं कि 1950-51 से लेकर 2010-11 के बीच में क्या परिवर्तन हुआ है, किस प्रकार की कृषि भूमि में परिवर्तन जो है वो पॉजिटिव है और किसमें निगेटिव है, मतलब किसमें वृद्धि हुई है और किस कृषि भूमि में या भूमि उपयोग के किसी प्रकार में कमी हुई है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कृषि भूमि। कृषि भूमि का जो प्रतिशत है वो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बयालीस प्रतिशत था, वो 2010-11 में बढ़कर 46% हो गया। और कारण पर तो हमने पहले ही चर्चा की है कि भारत की जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ रही है और बढ़ती हुई जनसंख्या में जो लोगों की आवश्यकताएँ हैं, चाहे वो भोजन से संबंधित आवश्यकता की हम बात कर रहे हैं, जब हम कृषि भूमि की बात करते हैं तो, तो नेचुरली है कि उसमें बढ़ोतरी जो है वो दर्ज की गई है। इसके बाद वन भूमि पर हम नजर डालते हैं तो देखते हैं वन भूमि का जो प्रतिशत है वो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में चौदह प्रतिशत था, जो 2010-11 में बढ़कर 23 प्रतिशत हो गया। इसके बाद उपवन भूमि, उपवन भूमि जो है वो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में सात सात प्रतिशत थी और 2010-11 में इसमें कमी आ गई और ये घटकर सिर्फ एक प्रतिशत रह गई है। इसके बाद अकृषि भूमि, अकृषि भूमि उन्नीस सौ पचास इक्यावन में चार प्रतिशत थी और 2010-11 में ये बढ़कर नौ प्रतिशत हो गई है। मतलब ऐसी भूमि जो कृषि के अतिरिक्त अन्य कार्यों में लगी हो, चाहे वो औद्योगिकरण की हम बात करें या नगरीकरण की। और चूँकि हमें पता है कि स्वतंत्रता के बाद से हम लगातार विकास की ओर अग्रसर हो रहे हैं और औद्योगिकरण और नगरीकरण भी, इसमें भी हमें लगातार वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है। तो जितनी भी कृषि भूमि है अब उसमें हम देख रहे हैं उसके स्थान पर उसे अकृषि भूमि के रूप में या औद्योगिक उद्योगों की स्थापना में और नगरीकरण के कारण वो भूमि जो है वो अधिग्रहित कर ली जा रही है। तो इसके कारण हम देख रहे हैं कि इस, इन वर्षों के बीच में इसमें वृद्धि की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। फिर है परती भूमि। परती भूमि में कमी देखने को आ रही है। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में दस प्रतिशत था ये और 2010-11 में इसमें कमी आई है और ये आठ प्रतिशत रह गई है। तो जितनी भी पड़ती भूमि है जहाँ पर कृषि कार्य नहीं किया जा सक रहा था, उसमें टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जा रहा है या भूमि का जो प्राकृतिक रूप से उपजाऊपन बढ़ाने के लिए भूमि को परती रूप में छोड़ दिया जाता था एक वर्ष के लिए, तो चूँकि जनसंख्या का दबाव इतना बढ़ रहा है कि वो भी अब संभव नहीं हो पा रहा है और लोग जो है मतलब जनसंख्या जो है वो लगातार उस भूमि पर कृषि कार्य कर रही है। इसके बाद हम बंजर भूमि को देखते हैं।
इसमें भी हमें कमी की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है। 1950-इक्यावन में जो इसका प्रतिशत 21 प्रतिशत था, वो घटकर 2010-11 में 10 प्रतिशत ही रह गया है। इसका मतलब ये है कि जितनी भी बंजर भूमि खाली पड़ी हुई थी, जो कृषि के योग्य नहीं थी, जिसमें कृषि कार्य नहीं किया जा सकता था, उसे अब उद्योगों की स्थापना के लिए आवासीय क्षेत्र के रूप में जो है वो प्रयोग किया जा रहा है। इसके बाद हम चराई भूमि का प्रतिशत देखते हैं। तो इसमें थोड़ी वृद्धि देखने को मिल रही है, जो 1950-इक्यावन में दो प्रतिशत था, ये बढ़कर 2010-11 में तीन प्रतिशत हो गया है, मतलब इसमें एक प्रतिशत की वृद्धि हुई है। 2010-11 के दौरान हम यदि भारत और छत्तीसगढ़ के भूमि उपयोग का भूमि उपयोग की तुलना करें तो हम देखते हैं, एक नज़र डालेंगे कि भारत में जो अलग-अलग प्रकार के भूमि उपयोग हैं उनका क्या प्रतिशत है और उसी प्रकार से उन, उन्हीं भूमियों का जो प्रतिशत है वो छत्तीसगढ़ में किस प्रकार देखने को मिलता है। तो एक तुलनात्मक अध्ययन हम करते हैं वर्ष 2010 और 11 के दौरान। तो इस तालिका से आपको स्पष्ट हो रहा होगा कि कृषि भूमि का जो प्रतिशत है वो भारत में 46% है और वहीं छत्तीसगढ़ में 34% है। वन भूमि को देखें तो भारत में 23% है, मतलब जो एक मानक है हमारा स्टैंडर्ड तय किया गया है कि कुल भूमि के 33% हिस्से में वन भूमि का विस्तार होना चाहिए, उससे भारत में जो प्रतिशत मिल रहा है वो बहुत ही कम है, लेकिन छत्तीसगढ़ की जो स्थिति है वो इस मामले में बेहतर है। वहाँ पर हम देख रहे हैं इसकी कुल भूमि के 46% हिस्से में वन भूमि का विस्तार है। उपवन भूमि की बात करें तो ये भारत में एक प्रतिशत ही मिल रहा है वर्ष 2010-11 के दौरान, लेकिन हम छत्तीसगढ़ में देखें तो ये इसका प्रतिशत शून्य है। फिर अकृषि भूमि भारत में नाइन परसेंट है और छत्तीसगढ़ में फाइव परसेंट है। पड़ती भूमि भारत में एट परसेंट है और छत्तीसगढ़ में फोर परसेंट है। बंजर भूमि की हम बात करें तो भारत में टेन परसेंट है और छत्तीसगढ़ में फाइव परसेंट है। चराई भूमि भारत में थ्री परसेंट और छत्तीसगढ़ में सिक्स परसेंट। तो हम देखते हैं कि आ, हर मामले में या कृषि कृषि भूमि का जो उपयोग है उसको छोड़कर हर स्थिति में, जैसे वन भूमि की हमने बात की तो उसकी इस मामले में भी छत्तीसगढ़ की स्थिति जो है वो बेहतर है। अकृषि भूमि में हम देख रहे हैं कि नाइन परसेंट है हिस्सा जो है भारत का, लेकिन उसमें भी छत्तीसगढ़ में कम है। परती भूमि का प्रतिशत भी हमें कम देखने को मिल रहा है, फिर बंजर भूमि का भी प्रतिशत जो है वो कम है। लेकिन वहीं हम देखते हैं कि चराई भूमि का भी जो है वो भारत की अपेक्षा छत्तीसगढ़ की स्थिति बेहतर है, क्योंकि ये जो सीमांत कृषक होते हैं, छोटे कृषक होते हैं, उन जो कृषि कार्य नहीं कर पाते या जिनके पास कृषि कार्य करने के लिए कृषि भूमि उपलब्ध नहीं होती है, तो पशुओं को चराकर ही अपने आजीवन का निर्वाह करते हैं। तो इसलिए हम देखेंगे कि एक समुदाय के लिए, एक कृषक समुदाय, विशेष कृषक समुदाय के लिए जो चारागाह भूमि है या चराई भूमि जो है वो होना बहुत आवश्यक है। तो इस मामले में भी हम देख रहे हैं कि भारत की तुलना में छत्तीसगढ़ की स्थिति जो है वो थोड़ी बेहतर है। अभी हमने बात की थी कि जो चाहे अकृषि भूमि हो या बंजर भूमि, और हमने इसमें देखा था कि जब किसानों की जो भूमि होती है उसे सरकार जो है वो अपने उपयोग के लिए, चाहे उसमें परिवहन का विस्तार करना हो, उद्योगों की स्थापना करना हो या फिर नगरीकरण का विस्तार करना हो, तो शासन को ये अधिकार होता है कि वो किसानों की उस भूमि का अधिग्रहण कर सकता है। और हमने ये देखा भी था कि भाई इस संदर्भ में विवाद भी था कि अगर कृषि जो भूमि है, कृषि भूमि या अकृषि भूमि का यदि अपने कब्जे में लिया जा रहा है या उसका अधिग्रहण किया जा रहा है, तो इसके बदले में किसानों को कितना मुआवजा दिया जाए। इसी संदर्भ में हम देखते हैं कि उचित मुआवजा को किसानों को जो दिया जाने वाला उचित मुआवजा है वो किस प्रकार तय किया जाए, जिसे लेकर विवाद चल रहा था। इसी संदर्भ में 2013 में एक महत्वपूर्ण कानून बना और जिसका नाम था भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013। बच्चों, आइए हम देखते हैं इस भूमि अधिग्रहण नियम 2013 के प्रमुख बिंदु क्या थे या क्या नियम और शर्त जो है वो तय किए गए थे इस अधिनियम के तहत। तो पहला था, इस अधिनियम में भूमि अधिग्रहण के साथ-साथ पुनर्वास एवं पुनर्स्थापन का भी प्रावधान किया गया। दूसरा, निजी कंपनियाँ अथवा सार्वजनिक निजी भागीदारियों के इस्तेमाल हेतु भूमि के अधिग्रहण के मामले में 80% विस्थापित व्यक्तियों की सहमति जो है वो अपेक्षित की गई। फिर तीसरा, विस्थापित या अधिग्रहण द्वारा प्रभावित जो परिवार थे उनमें संबंधित भूस्वामियों के साथ-साथ, मतलब जो अधिग्रहण की गई भूमि है उसके संबंधित जो भूस्वामी है उनको तो ये मिलेगा ही, और साथ ही साथ वे सभी लोग भी शामिल होंगे जो उस जमीन से अपनी आजीविका को पाते थे, जैसे मजदूर, बटाईदार, चरवाहे और आदिवासी, इस प्रकार।
फिर नेक्स्ट था, केवल अति विशेष परिस्थितियों में ही बहुफसलीय व सिंचित कृषि भूमि का गैर कृषि उपयोग के लिए अधिग्रहित किया जा सकेगा। मतलब बंजर भूमि या अकृषि भूमि को तो आप अधिग्रहण कर ले कर सकते हैं या उसमें किया जा सकता है अधिग्रहण, लेकिन जो भूमि सिंचित है जिसमें कृषि कार्य किया जा सकता है या जिसमें एक से अधिक फसलें ली जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा बहुत अति विशेष परिस्थितियां ही अगर बनती हैं तभी उस भूमि के अधिग्रहण का जो है वो अधिनियम बना है। फिर नेक्स्ट है, अधिग्रहण से पूर्व उस जमीन के उपयोग के परिवर्तन का सामाजिक व पर्यावरणीय प्रभाव का अध्ययन किया जाएगा। मतलब उस भूमि का जब अधिग्रहण किया जा रहा है तो उससे पहले उस जमीन के उपयोग में जब परिवर्तन किया जाएगा, मतलब कृषि भूमि से उस भूमि को अकृषि भूमि के रूप में जब परिवर्तन किया जाएगा तो इस बात का भी आकलन करना होगा या मूल्यांकन करना होगा कि उस भूमि उपयोग के परिवर्तन से वहाँ के सामाजिक और पर्यावरण पर कोई दुष्परिणाम तो नहीं पड़ेगा या उसका प्रतिकूल प्रभाव तो नहीं पड़ रहा। फिर अगला था, भूस्वामी वो भूस्वामियों और अन्य को उचित मात्रा में मुआवजा दिया जाएगा। मतलब जितनी उस भूमि की कीमत है और अधिग्रहण के बाद जितनी कीमत उसकी बढ़ जा रही है, इस संदर्भ में नियम तय करके जो उचित मुआवजा है जो उन्हें अधिग्रहण के बाद मिलना चाहिए वो दिया जाएगा। फिर नेक्स्ट था, जिस काम के लिए भूमि का अधिग्रहण किया गया है उससे अलग काम भूमि पर नहीं किया जा सकता और पाँच वर्ष से अधिक समय में उस भूमि का उपयोग नहीं होता तो उसे पुराने भूस्वामियों को लौटा दिया जाएगा। मतलब यह भी तय तय किया गया कि जिस कार्य के उद्देश्य से उसका अधिग्रहण किया जा रहा है तो उसी कार्य में ही उसका उपयोग किया जाए उस भूमि का, और अगर पाँच वर्ष के समय के अंदर अंतर्गत उस भूमि का उपयोग नहीं किया जा रहा है उस काम के लिए, तो फिर ये भी नियम बना दिया गया कि जो उसके भूस्वामी थे, जो पहले पुराने भूस्वामी थे उस भूमि के, उन्हें वो जमीन जो है वो लौटा दी जाए। फिर एक और अंतिम जो अधिनियम के तहत शर्त या नियम बनाया गया वो था सरकार की पूर्व अनुमति के बिना अधिग्रहित भूमि के स्वामित्व में कोई परिवर्तन नहीं होना है। मतलब जब तक सरकार की परमिशन नहीं ली जाती है, पहले से परमिशन ली ली जाएगी, उसके बाद ही जो अधिग्रहित भूमि है, मतलब पहले जिस किसान की वो भूमि थी और जिसका अधिग्रहण किया जा रहा है, किसी चाहे हो सकता है शासकीय कंपनी के द्वारा या किसी व्यक्तिगत कंपनी के द्वारा या सेमी सेक्टर के द्वारा, जिसके द्वारा भी वो भूमि जो है वो अधिग्रहित की जा रही है, तो उसके स्वामित्व में परिवर्तन तब तक नहीं होगा जब तक शासन से उसका परमिशन नहीं लिया जाता। तो ये थे आपके भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 के नियम और शर्तें। अगर ये सभी चीज़ें जो हैं वो नियम से मानी जाती हैं तभी किसी भूमि का अधिग्रहण किया जा सकता है, या हम ये कहें कि इन सभी नियमों का पालन करते हुए पर्टिकुलर किसी भी किसान या किसी भी व्यक्ति का जो भूमि है वो अधिग्रहित किया जा सकता है।